हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आ गया हूँ एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकिए इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप घर पे ऐसा एक टू इन वान गैजेट बहुत ही आसानी से बना सकते हैं इसके अंदर एक तरफ है लाइट दूसर आज मोटोर एक फैन का ब्लेड और कुछ एलीडिस एलीडिस के बड़े वाले लेके प्लस और छोटे वाले माइनस हमको चाहिए ऐसे रोटेबल स्वीच इन स्वीच का कैप ऐसा रिजरजिबल बैटरी एक माइक्रो यूस्बी पोर्ट एक ऐसा चार्जिंग सर्किट ऐसा पाइप और ऐसे खाड़ा बेलेडी का स्ट्रिप जिससे हम फैन को मस्बूदी दे सके सबसे पहले हम बॉक्स ले लेंगे और बॉक्स के ऊपर पाइप सामने दो स्वीच और पीछे माइक्रो इस भी पोड लगाने के लिए जगा बना लेंगे अब हम मोटर ले लेंगे और मोटर के एक पॉइंट पे एक ब्लैक वायर और एक पॉइंट पे एक रेड वायर कनेट कर देंगे अब हम pipe से ऐसा एक टुकड़ा काट लेंगे और उसके बीच में एक hole बना देंगे जिससे कि हम हमारा motor को इसके अंदर अच्छी तरह से fit कर सके और उसके उपर लगाने के लिए हम एक cardboard का circle ड्रॉक करेंगे और उसके बीच में भी एक hole बनाएंगे और इन सबको हम glue gun की मतलब से अच्छी तरह से motor के साथ fit कर देंगे अब हम cardboard से ही एक ऐसा circle बनाएंगे और उस circle के अंदर LEDs लगाने के लिए marking कर लेंगे LEDs लगाने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा इसके अंदर जो plus point से उसको मैंने एक wire से और negative को दूसरे wire से connect कर दिया है ये जो black वाला wire है ये है इसका negative और जो ये दूसरा wire है ये है इसका positive अभी मैं benedy की मदद से इसको एक बर आपको check करके दिखाऊंगा आप देख सकते कि साड़े LED glow कर रहा है इसका मतलब हमारा connection एकदम ठीक है अब हमने जो motor के साथ pipe लगाया था उस pipe के दोनो points को इस cardboard के circle के दोनो side पे glue gun की मदद से लगा देंगे अब हम हमारे LED का जो minus वाला point है उस minus wallet point को motor के minus वाला point के साथ connection कर देंगे अब हमने जो खराब LED के strips रखे थे उन strips को हमें motor के बीच वाले जगे में अच्छी तरह से glue gun की मदद से लगा देना पड़ेगा इसको लगाने के पाथ हमारे motor को मजबूती मिल जाएगी अब हम एक खराब LED का टुक्रा लेंगे और उस टुक्रे को हमारे motor के पीछे अच्छी तरह से glue gun की मदद से लगा देंगे यह अच्छी तरह से चिपक गया है अब हम flexible pipe ले लेंगे और उस flexible pipe के अंदर से जो हमारे LED strip से और wire से उनको हम निकाल लेंगे इसके लिए सबसे पहले हम सब चीजों को एक साथ सेलूटे बलगा देंगे उसके बाद flexible pipe के अंदर से इसको डाल देंगे उसके बाद glue gun की मदद से अच्छी तरह से अपनी जगे में fix कर देंगे अब हम box ले लेंगे और box के पीछे जो बड़ा micro USB port है उसको अच्छी तरह से लगा देंगे और अब हम switch ले लेंगे और दोनो switch के एक एक point को हम एक wire के साथ अच्छी तरह से connect कर देंगे अब हम charging circuit लेंगे और charging circuit के output positive बलब point के साथ एक wire connect करके उस wire को एक switch के point के साथ connection कर देंगे अब हम battery ले लेंगे और battery के दोनो side पे दो wires connect कर देंगे उसके बाद हम charging circuit के अंदर जो battery positive बलब point है उसके साथ battery का positive और जो negative बलब point है उसके साथ battery का negative को connection कर देंगे इसके बाद हम box ले लेंगे और box के अंदर हमने जो micro USB port लगाया था उसके जो दोनों point से उस point को charging circuit के positive और negative में connection कर देंगे अब हम fan ले लेंगे और सबसे पहले fan को box के अंदर से अच्छी तरह से डाल देंगे और इसको लगाने के बाद इसको अच्छी तरह से glue gun की मतद से अपनी जगे पे fix कर देंगे उसके बाद हम इसका connection करेंगे सबसे पहले motor के अंदर से जो positive wire आ रहा है उसको एक switch के साथ connection कर देंगे उसके बाद LED का जो positive बाला point है उसको दूसरे switch के साथ connection कर देंगे अब जो negative बाला point है उसको हमारे circuit के अंदर जो output minus बाला point है उसके ताथ shouldering कर देंगे आप देख सकते हैं कि connection करने के साथ साथ हमारा LED गलो कर रहा है क्योंकि हमारा LED का जो switch है वो on है अभी हम इसको अच्छी तरह से check करेंगे अब हम switch का जो cap है उस cap को ले लेंगे और उसके बाद इसको switch के साथ लगा देंगे आप देख सकते हैं कि switch की मतर से मैं LED को कम या जादा कर पा रहा हूँ अब मैं एक blade ले लूँगा और blade को motor के साथ लगा दूँगा आप देख सकते हैं जैसे कि मैं switch on कर रहा हूँ हमारा blade घूम रहा है यानि कि हमारा connection एकदम ठीक है अब इसको अच्छी तरह से हम box के अंदर अपनी जगह पे fix कर लेंगे फिर इसको हम final checking करेंगे आप देख सकते हैं कि हमारा project एकदम ready हो गया है इसके नीचे मैंने cardboard का टुप्र लगा दिया है अब मैं इसका blade को लगा दूँगा और इसका बाद इसको check करेंगे सबसे पहले मैं इसका fan को test करूँगा आप देख सकते हैं मैं switch घुमा रहा हो और इसका fan का speed दिरे दिरे बर रहा है इसी तरह इसका LED का जो switch है उसको घुमाने से इसका LED जलेगा और दिरे दिरे उसका brightness भी बरेगा और स्विच को दूसरी तरब घुमाने से LED दिरे-दिरे डिम हो जाएगा आप अगर चाहे तो एक टाइम पर सिर्फ इसका LED या सिर्फ इसका फैन को भी चला सकते हैं अगर आप चाहे तो दोनों चीज़ों को एक साथ भी चला सकते हैं अगर आपको बैटरी का बैक अप ज्यादा चाहिए तो आप दो या तीन बैटरी का भी इसके साथ यूज़ कर सकते हैं अगर इस चैनल पर नए हो तो ऐसे इंट्रेस्टिक वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राब कर दीजिए और बेल बटन को ओल पे सिट कर दीजिए अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए मिलते हैं अगले किसी वीडियो में